Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। सो, आज हम रिवाइज करने वाले हैं business trust, investment fund and securitisation trust. बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक है, बट मैं बता दूं ये आपके एग्जाम में कवर करने वाले हैं। सिक्स से लेके और एट मार्क्स है वो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। और जब सिक्स टू एट मार्क्स आते हैं इसका मतलब ये हुआ कि ये टॉपिक बहुत ज्यादा जरूरी है आपके एग्जामिनेशन पर्पज के लिए। तो सबसे पहला टॉपिक हम रिवाइज करने वाले हैं आज, that is the business trust. अब एक बात समझना, ये बिजनेस ट्रस्ट क्या होता है। इंडिया में दो तरह के बिजनेस ट्रस्ट होते हैं जिसको सेबी अप्रूवल देती है। एक तो होता है रिट और एक होता है तुम्हारा इनविट। रिट का full form real estate investment trust, और ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट जो रिट होता है ना, वो पैसा किसमें लगाता है? रियल एस्टेट मार्केट में लगाता है। या तो ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करता है जो company already real estate market में है, या फिर वो क्या करते हैं, खुद के मॉल बनाते हैं, खुद के शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, उसको बोला जाता है रिट। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं, अगर आपको पता रहेगा बैंगलोर बैंगलोर बेस्ड दो रेट है, वन तो एम्बेसी ऑफिस पार्क आपने सुना होगा, या फिर mind space office park business park आपने सुना होगा, ये तुम्हारे रिट के एग्जाम्पल है। एक होता है INVIT, INVIT means infrastructure investment trust. ये क्या होता है, इनके पास में जो पैसा होता है वो इंफ्रास्ट्रक्चर मार्केट में लगाते हैं, जैसे मान लो पावर में लगाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर में जैसे रोड में लगाते हैं, टोल रोड में लगाते हैं, उसमें पैसा लगाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं बता दूं, जैसे इंडिया ग्रिड ट्रस्ट है, that is called INVIT infrastructure investment trust. तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि बिजनेस ट्रस्ट की टैक्सेबिलिटी क्या रहेगी, जो यूनिट होल्डर उसमें इन्वेस्ट करता है उसकी टैक्सेबिलिटी क्या होगी, वो सब चीजें हैं वो इस पर्टिकुलर टॉपिक में हम रिवाइज करने वाले हैं। तो देखो सबसे पहले आपका पूरा ध्यान इधर होना चाहिए, नेक्स्ट टेन मिनट्स के अंदर अंदर ये टॉपिक पूरा रिवाइज हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या होता है कि यूनिट होल्डर है, वो यूनिट होल्डर इन्वेस्ट करता है बिजनेस ट्रस्ट में। बिजनेस ट्रस्ट दो तरह के हो सकते हैं, रिट या फिर इनविट। और एक बात समझना, ये जो बिजनेस ट्रस्ट होता है, खासकर इसमें से रिट, वो खुद खुद के बहुत सारे कॉम्प्लेक्स होते हैं, खुद के शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होते हैं, कमर्शियल कॉम्प्लेक्स होते हैं, मॉल्स होते हैं, या फिर कमर्शियल बिल्डिंग वो लेते हैं। बट उसके साथ साथ कभी कभी क्या होता है, ये एसपीवी में इन्वेस्ट करते हैं। एसपीवी एक स्पेशल पर्पस व्हीकल होती है जो रियल एस्टेट बिजनेस में एंगेज होती है, दैट इज कॉल्ड एसपीवी। तो देखो सबसे ऊपर कौन है, unit holder. Unit holder will invest in the business trust, और बिजनेस ट्रस्ट किसमें इन्वेस्ट करेगा, एसपीवी में इन्वेस्ट करेगा, स्पेशल पर्पस व्हीकल। और स्पेशल पर्पस व्हीकल है वो एक इंडियन कंपनी होती है जो रियल एस्टेट बिजनेस में होती है, उसको अपन बोलेंगे एसपीवी। अब एक बात समझना, आपने इन्वेस्ट किया बिजनेस ट्रस्ट में और बिजनेस ट्रस्ट ने इन्वेस्ट किया एसपीवी में। अब एक बात समझो, बिजनेस ट्रस्ट है वो एसपीवी का कंट्रोलिंग पावर रखता है, और आज जो करंट सेबी गाइडलाइंस है उसके हिसाब से 50% से ज्यादा का इक्विटी शेयर होल्डिंग है वो एसपीवी का किसके पास में होना चाहिए, बिजनेस ट्रस्ट के पास में होना चाहिए, तभी वो एसपीवी एसपीवी मानी जाएगी। अब एक बात समझना, जैसे मान लो यहां पे बिजनेस ट्रस्ट है, वो बिजनेस ट्रस्ट ने एसपीवी में इन्वेस्ट किया थ्रू द शेयर्स, शेयर्स खरीदे। अब शेयर्स जैसे ही खरीदे तो एक बात बताइए, ये जो एसपीवी है, ये एसपीवी क्या करेगी, यहां पे इस बिजनेस ट्रस्ट को क्या देगी, डिविडेंड देगी।
एसपीवी जो है वो एसपीवी Business Trust को क्या देगी, डिविडेंड देगी। अब आपको ये देखना है कि भैया जैसे ही डिविडेंड यहां पे एसपीवी ने Business Trust को दिया, Business Trust के हाथ में ये डिविडेंड एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन 1023 एफसी। एक सेक्शन हुआ करती है 1023 एफसी और 1023 एफसी में ये डिविडेंड यहां Business Trust के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन सर अगर मान लो ये जो डिविडेंड है, ये डिविडेंड जब यूनिट होल्डर को बांटा जाएगा तो क्वेश्चन ये आता है यूनिट होल्डर के हाथ में ये डिविडेंड टैक्सेबल होगा या नहीं। तो यहां पे एक चीज समझना, यहां पे डिविडेंड के केस में उन्होंने पास थ्रू स्टेटस दिया है। पास थ्रू स्टेटस का मतलब होता है कि जब भी एसपीवी ने डिविडेंड है वो Business Trust को दिया, Business Trust के हाथ में ये एग्जेम्प्ट है, लेकिन यहां पे अगर यूनिट होल्डर को दिया तो यूनिट होल्डर के हाथ में वो डिविडेंड टैक्सेबल हो जाएगा। टैक्सेबल कौन सी रेट से होगा? अगर वो unit holder non resident foreign company है तो टेन परसेंट की रेट से, और अगर वो यूनिट होल्डर तुम्हारा रेजिडेंट है तो उस केस में, उसके केस में नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। अगर रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो नॉर्मल टैक्स रेट से डिविडेंड है वो टैक्सेबल होगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, ये डिविडेंड टैक्सेबल यूनिट होल्डर के हाथ में तभी होगा जब यहां पे एसपीवी जो है वो एसपीवी ने टैक्स भरा है अंडर सेक्शन 115 बी डबल ए 22% की रेट से। मींस यहां पे जो एसपीवी है, एसपीवी ने अगर मान लो 22% की रेट से टैक्स भरा है तो ही ये डिविडेंड यहां पे यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होगा। बट अगर एसपीवी ने कंसेशनल रेट 22% की रेट से टैक्स नहीं भरा, उन्होंने 25 या 20, 25% या 30% की रेट से टैक्स भरा है, तो डिविडेंड बेटा यहां पे यूनिट होल्डर के हाथ में भी पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने जो बताया एक बार मैं क्विकली वापस से रिवाइज कर रहा हूं। देखो सबसे पहले आप यूनिट होल्डर हो, आप इन्वेस्ट किसमें करोगे? Business Trust में करोगे। Business Trust है वो एसपीवी में इन्वेस्ट करेगा। एसपीवी से डिविडेंड मिलता है, वो डिविडेंड यहां Business Trust के हाथ में एग्जेम्प्ट है ऑल केसेस में। यहां Business Trust के हाथ में डिविडेंड एग्जेम्प्ट है, भले वो एसपीवी कंसेशनल टैक्स रेट से टैक्स भरे या नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्स भरे, डिविडेंड यहां Business Trust के हाथ में एग्जेम्प्ट है। लेकिन अगर एसपीवी ने टैक्स भरा है कंसेशनल टैक्स रेट से under section 115 B double A at the rate 22%, तो वो डिविडेंड यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। अगर unit holder non resident foreign company है तो टैक्सेबल होगा एट द रेट 10%, और अगर रेजिडेंट है तो नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन यहां पे एक चीज समझना, यहां पे अगर एसपीवी ने टैक्स है वो नॉर्मल टैक्स रेट से भरा है तो उस पर्टिकुलर केस में वो डिविडेंड है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा in hands of the unit holder also. You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना सर, एसपीवी जो है वो एसपीवी में ऑब्वियसली शेयर्स खरीदे जाते हैं, लेकिन बहुत बार क्या होता है शेयर्स के साथ साथ में एसपीवी को लोन भी दिया जा सकता है या फिर एसपीवी के डिबेंचर खरीदे जा सकते हैं, बॉन्ड्स खरीदे जा सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा, ये एसपीवी जो है वो Business Trust को क्या देगी, इंटरेस्ट देगी। अब एसपीवी जो Business Trust को इंटरेस्ट देती है वो इंटरेस्ट का क्या होगा मैं बता दूं, जो भी इंटरेस्ट Business Trust को मिलेगा एसपीवी से वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन 1023 एफसी। यहां पे भी आपका जो है वो बेटा कंसेशन, यहां पे भी आपको जो है वो पास थ्रू स्टेटस दे रखा है इंटरेस्ट के केस में, मींस यहां Business Trust के हाथ में टैक्सेबल नहीं होगा। लेकिन बेटा वही वाला इंटरेस्ट जब यूनिट होल्डर को बांटा जाएगा तो यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, और वो यूनिट होल्डर अगर नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी है तो 5% से टैक्सेबल होगा, और वो यूनिट होल्डर अगर नॉर्म अदर वाला है तो उस केस में नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल होगा। तो एक बात बताइए मुझे, मैं आपको बोलूं बिजनेस ट्रस्ट को जब एसपीवी से डिविडेंड मिलता है वो भी एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट मिलता है वो भी एग्जेम्प्ट है। लेकिन यूनिट होल्डर को वही जब डिविडेंड मिलता है और अगर एसपीवी ने कंसेशनल रेट से टैक्स भरा है तो यहां यूनिट होल्डर के हाथ में डिविडेंड टैक्सेबल हो जाएगा और इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट तो ऑलवेज टैक्सेबल होगा in hands of the unit holder. अब एक बात समझना, जब यूनिट होल्डर के हाथ में डिविडेंड टैक्सेबल हो रहा है तो क्वेश्चन यह आता है कि क्या बिजनेस ट्रस्ट को उस यूनिट होल्डर का टीडीएस काटना पड़ेगा? Answer is yes. Under section 194 LBA TDS कटेगा, non resident foreign company unit holder है तो भी 10% और अगर रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो भी 10%। लेकिन अगर इंटरेस्ट दिया जाता है और इंटरेस्ट तो ऑब्वियसली टैक्सेबल होगा तो उस पर्टिकुलर केस में भी बिजनेस ट्रस्ट टीडीएस काटेगा। कौन सी रेट से काटेगा? अगर non resident foreign company unit holder है तो वहां टैक्सेबल 5% से हो रहा है तो टीडीएस भी 5% की रेट से कटेगा, और अगर मान लो वो रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो उस पर्टिकुलर केस में 10% की रेट से टीडीएस कटेगा। अब एक और चीज समझना, अब मैं आपको आगे जो बोलने वाला हूं दो मिनट के लिए, वो सिर्फ एंड सिर्फ रिट के लिए बोलने वाला हूं। रिट का मतलब होता है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। अब एक बात समझना, ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट जो होता है ना, इसके खुद की ओन प्रॉपर्टीज होती है, मींस इसके खुद के ओन मॉल्स होते हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होते हैं, कमर्शियल कॉम्प्लेक्स होते हैं, और जिससे इनको रेंटल इनकम मिलती है। तो अगर मान लो इनकी ओन प्रॉपर्टी है, ओन रियल एस्टेट असेट है, उस पर अगर उनको कोई भी रेंटल इनकम मिलेगी, किसको? रिट को, जो रिट वाला बिजनेस ट्रस्ट है उसको रेंटल इनकम मिलेगी, वो रेंटल इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में अंडर सेक्शन 1023 एफसीए। लेकिन वही वाली रेंटल इनकम जब यूनिट होल्डर को दी जाएगी तो यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल है। कौन सी रेट से टैक्सेबल है? यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा as per the normal tax rate. Normal tax rate का मतलब होता है यूनिट होल्डर के हाथ में जो टैक्स रेट है उस टैक्स रेट से ये टैक्सेबल हो जाएगा। और एक बात बताओ, बिजनेस ट्रस्ट है वो टीडीएस काटेगा, कौन सी रेट से टीडीएस काटेगा? Non resident foreign company unit holder है तो उसमें रेट इन फोर्स से टीडीएस काटेगा, मतलब जो भी नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट होती है उस रेट से टीडीएस काटेगा। और बेटा अगर रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो टेन परसेंट की रेट से टीडीएस कटेगा। तो एक बात बताओ, मैं आपको यहां पे बोलूं कि बिजनेस ट्रस्ट को अगर तीन इनकम मिलती है वो एग्जेम्प्ट है। कौन कौन सी? एक तो अगर एसपीवी से डिविडेंड मिला वो एग्जेम्प्ट है, दूसरा एसपीवी से इंटरेस्ट मिला वो एग्जेम्प्ट है, और तीसरा रिट का अगर ओन प्रॉपर्टी पे रेंटल इनकम मिला वो एग्जेम्प्ट है। लेकिन सर एक बात बताइए, इन तीन इनकम को छोड़ के और कोई भी अदर इनकम मिलती है बिजनेस ट्रस्ट को तो क्या होगा? तो यहां पे लॉ मेकर्स बोलते हैं अदर इनकम मिलती है तो अदर इनकम कौन सी है वो देखना पड़ेगा। अगर अदर इनकम वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है अंडर सेक्शन 112 वाला normal long term capital gain है, it will be taxable at the rate 20% in hands of the business trust only. अगर मान लो वो short term capital gain triple one वाला है तो it will be taxable at the rate 15% in hands of the business trust only. और बाकी कोई भी इनकम अगर बिजनेस ट्रस्ट को मिलती है तो वो टैक्सेबल हो जाएगा at the rate MMR. MMR का मतलब 42.744% और 42.744% से टैक्सेबल हो जाएगा किसके हाथ में? बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में वो इनकम टैक्सेबल हो जाएगी। अब एक बात बताओ, तो सिंपल सी चीज बताओ, अदर इनकम जो भी बिजनेस ट्रस्ट को मिलेगी वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में टैक्सेबल होगी। अगर वो एलटीसीजी है 20%, एसटीसीजी ट्रिपल वन है 15%, अदर इनकम है वो एमएमआर से टैक्सेबल होगी बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में। तो जब ये अदर इनकम जो है वो यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट होगी तो यूनिट होल्डर के हाथ में ये एग्जेम्प्ट हो जाएगी अंडर सेक्शन 1023 एफडी करके। 1023 एफडी में एग्जेम्प्ट हो जाएगी। तो एक बात बताओ, यहां पे मैं अगर आपको एक कंक्लूजन बोलना चाहूं तो ऐसे बोलूं कि देखो जो बिजनेस ट्रस्ट है ना उसके हाथ में ऑल इनकम टैक्सेबल है, तीन इनकम को छोड़ के। कौन कौन सी? एक तो तुम्हारा एसपीवी से डिविडेंड मिलता है, दूसरा एसपीवी से इंटरेस्ट मिलता है, और तीसरा रिट का ओन प्रॉपर्टी पे रेंटल इनकम। ये तीन एग्जेम्प्ट है, बाकी सब टैक्सेबल है। और मैं बता दूं यूनिट होल्डर के हाथ में ऑल इनकम एग्जेम्प्ट है, सिर्फ तीन ही तो टैक्सेबल है। कौन कौन सी? अगर डिविडेंड मिलता है जो एसपीवी से मिला था और एसपीवी ने कंसेशनल रेट से टैक्स भरा था, या फिर इंटरेस्ट मिला था एसपीवी से वो वाला, एंड अगर मान लो रेंटल इनकम मिली है रिट से उसकी ओन प्रॉपर्टी पे, तो वो इनकम यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल है, बाकी जितनी भी इनकम है वो यूनिट होल्डर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगी। अब एक और चीज समझना, लॉ मेकर्स यहां पे ये बोलते हैं कि भैया जो भी बिजनेस ट्रस्ट को इनकम मिलती है ना, वो बिजनेस ट्रस्ट को जो इनकम मिली है और जितनी इनकम यूनिट होल्डर को बांटी जाती है उसका नेचर एंड प्रपोर्शन सेम रहेगा। नेचर एंड प्रपोर्शन सेम रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे फॉर एन एग्जांपल एक अगर मैं बिजनेस ट्रस्ट की बात करूं, बिजनेस ट्रस्ट को इस साल में 100 करोड़ का इनकम हुआ और इस 100 करोड़ में से 20 करोड़ का इंटरेस्ट मिला है एसपीवी से, एसपीवी से 20 करोड़ का इंटरेस्ट मिला है और 80 करोड़ की मान लो अदर इनकम है। अब एक बात बताओ, इन्होंने क्या किया, इसमें से 50 करोड़ रुपए है वो डिस्ट्रीब्यूट किया। तो 50 करोड़ जब यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा तो उनके हाथ में नेचर एंड प्रपोर्शन सेम रहेगा। मींस ये माना जाएगा कि 50 करोड़ में 10 करोड़ का तो इंटरेस्ट है, 10 करोड़ रुपीस का क्या है, इंटरेस्ट है, 10 करोड़ रुपीस का इंटरेस्ट है एसपीवी वाला, और बेटा 40 करोड़ रुपीस का अदर इनकम है करके, 40 करोड़ का अदर इनकम है। इसका मतलब ये हुआ कि एक बात बताओ, जैसे मैं एक यूनिट होल्डर हूं और मेरे को 10,000 मिला तो मेरे हाथ में क्या होगा, 20 करोड़ का इंटरेस्ट माना जाएगा, मींस 10,000 में 2,000 रुपीस इंटरेस्ट माना जाएगा एसपीवी वाला, और बाकी 8,000 अदर इनकम माना जाएगा। और जो इंटरेस्ट आ रहा है एसपीवी से 2,000 वो मेरे लिए टैक्सेबल हो जाएगा और बाकी वाला मेरे लिए एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सो इन सिंपल वर्ड मैं बता दूं, जो भी बिजनेस ट्रस्ट को इनकम होती है उसमें से जितनी इनकम डिस्ट्रीब्यूट की जाती है यूनिट होल्डर को, तो यूनिट होल्डर के हाथ में उसका नेचर एंड प्रपोर्शन सेम रहेगा। नेचर का मतलब वो जिस नेचर की इनकम है वो उसी नेचर की रहेगी और उसका प्रपोर्शन भी उसी नेचर का रहेगा। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना, अगर मान लो आपके पास में यूनिट है किसकी, बिजनेस ट्रस्ट की, और बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट को अगर आप बेचते हो तो क्या होगा। देखो बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट अगर आप बेचते हो, पहली चीज तो बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट के केस में जो पीरियड ऑफ होल्डिंग आप देखोगे उसमें थ्री इयर्स का पीरियड ऑफ होल्डिंग आपको देखना पड़ेगा। अब थ्री इयर्स का पीरियड ऑफ होल्डिंग देखना पड़ेगा। अगर आपने इसको सेल किया और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, और अगर सेल पे एसटीटी पे हुआ है तो उस पर्टिकुलर केस में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 में 10% से टैक्सेबल होगा और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 15% से टैक्सेबल हो जाएगा under section triple one A. But अगर एसटीटी पे नहीं हुआ, अनलिस्टेड यूनिट है, तो उसके पर्टिकुलर केस में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वो आपका 20% से टैक्सेबल होगा और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है वो आपका नॉर्मल टैक्स रेट है वो नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। बाकी सब चीजें जो मैंने आपको बताई यहां पे मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक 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 पॉइंट है वो आपके लिए दे रखा है करके, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट बताता हूं। एक कॉन्सेप्ट आता है that is the sponsor. Sponsor क्या होता है?
कि मान लो ये जैसे इंडियन कंपनी है और इस पर्टिकुलर इंडियन कंपनी एसपीवी जो है वो पहले एसपीवी नहीं थी, उसके सब शेयर होल्डर अपन थे। मान लो we are the 100% share holder of the SPV. अब मुझे क्या करना है, बिजनेस ट्रस्ट बनाना है। तो बिजनेस ट्रस्ट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस एसपीवी के शेयर्स अपने को डाइल्यूट करने पड़ेंगे। और हम क्या करेंगे, हम जितने भी मान लो इस एसपीवी के शेयर होल्डर है, हम क्या करेंगे, क्योंकि एटलीस्ट 50% से ज्यादा का शेयर होल्डिंग बिजनेस ट्रस्ट के पास होना चाहिए, तभी वो एसपीवी एसपीवी बनेगी। तो हम क्या करेंगे, एसपीवी के शेयर है वो बिजनेस ट्रस्ट को देंगे और बिजनेस ट्रस्ट है वो अपनी यूनिट अपने को देगी करके, ठीक है। तो अपन स्पॉन्सर बन जाएंगे। तो स्पॉन्सर क्या करेगा, एसपीवी का शेयर है वो बिजनेस ट्रस्ट को देगा, बिजनेस ट्रस्ट है वो उसकी यूनिट दे देगा उसके बदले में। एक बात समझना समझना, जब आप एसपीवी के शेयर दोगे और बिजनेस ट्रस्ट अपनी यूनिट देगा तो ये तो ट्रांसफर माना जाएगा, इसमें तो कैपिटल गेन लगना चाहिए। बट मैं बता दूं ये ट्रांसफर नहीं माना जाता, इसमें कैपिटल गेन नहीं लगता ड्यू टू सेक्शन 47 का क्लॉज नंबर 17 होता है कैपिटल गेन में, और बोला गया ये ट्रांसफर नहीं माना जाता, कैपिटल गेन नहीं लगता। लेकिन एक बात बताओ, जब एसपीवी के शेयर के बदले अपने को बिजनेस ट्रस्ट का यूनिट मिल गया, अब अगर फ्यूचर में हम बिजनेस ट्रस्ट का यूनिट बेचेंगे तो कैपिटल गेन लगेगा, आंसर इज यस। कॉस्ट किसका लेंगे, वो एसपीवी के शेयर का। पीरियड ऑफ होल्डिंग कहां से लेंगे, एसपीवी के शेयर से। और अगर इंडेक्सेशन होता है तो इंडेक्सेशन भी कहां से लेंगे, एसपीवी के शेयर से अपन इंडेक्सेशन ले लेंगे। You got my point और नॉट? यस। तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहां पे पॉइंट नंबर 9 में दे रखा है। अब एक और चीज समझना यहां पे बेटा कि आपका जो बिजनेस ट्रस्ट होता है ना, बिजनेस ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। Means every year that business trust has to file the return, उसको अपना रिटर्न फाइल है वो रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा। और आज की डेट में एसपीवी किसको बोलते हैं, जिसमें बिजनेस ट्रस्ट है वो 50% और मोर का इक्विटी शेयर होल्डिंग रखता है, वोटिंग पावर रखता है, उसको अपन एसपीवी बोलते हैं। So this is the completion of this topic. But एक बात समझना, ये टॉपिक से रिलेटेड मैंने आपको जो क्वेश्चन दे रखे हैं, आप कंपाइलर में जाएंगे, टॉपिक नंबर 36 में क्वेश्चन नंबर 1 है वो करेंगे, और उसके साथ साथ में एक टॉपिक नंबर 28 का क्वेश्चन नंबर 33 है जिसमें वो नॉन रेजिडेंट टॉपिक वाले में मैंने क्वेश्चन दे रखा है, वो क्वेश्चन करेंगे। तो ये दो क्वेश्चन करेंगे, आपका बिजनेस ट्रस्ट वाला फंडा है वो क्लियर हो जाएगा। अब अपन बात करते हैं एक अगले टॉपिक की, that is taxation of the investment fund. Investment fund जो होते हैं ना, वो बेसिकली तीन तरह के ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड होते हैं, एक तो कैटेगरी 1, एक category 2 and category 3। Category 3 यहां पे कवर नहीं होता, यहां पे दो तरह के इन्वेस्टमेंट फंड कवर होते हैं, that is the category 1 वाले और कैटेगरी 2 वाले। इसमें क्या होता है, एक बात समझना, ये जो इन्वेस्टमेंट फंड है, इन्वेस्टमेंट फंड के एग्जांपल कौन कौन से, जैसे वेंचर कैपिटल फंड है, या फिर एसएमई फंड है, सोशल वेंचर फंड है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, एंजल इन्वेस्टमेंट फंड है, investment in the equity and debt security example is private equity fund है, डेट फंड है, फंड ऑफ फंड है, that is called investment fund. ये क्या होता है कि एक फंड बनाते हैं और जो लोग रिच जो लोग रिच पीपल होते हैं, जिनके पास में एक करोड़ से ज्यादा इन्वेस्ट करने को होता है, क्योंकि ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड में क्या होता है, मिनिमम आपको कैपिटल कंट्रीब्यूशन एक करोड़ करना पड़ता है। तो जिनके पास में एक करोड़ या उससे ज्यादा पैसा है वो लोग क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं इन्वेस्टमेंट फंड में, और इन्वेस्टमेंट फंड है वो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करता है, या इन्वेस्टमेंट फंड है वो क्या बोलते हैं प्राइवेट इक्विटी में इन्वेस्ट करता है, या फिर वो स्टार्टअप में इन्वेस्ट करता है। तो that is called your investment fund. अब एक बात समझना, यहां पे दो लोगों का इन्वॉल्वमेंट होगा, एक तो होगा यूनिट होल्डर और एक होगा इन्वेस्टमेंट फंड। तो ये जो यूनिट होल्डर है, ये यूनिट होल्डर इन्वेस्ट किसमें करेगा, इन्वेस्टमेंट फंड में करेगा, और इन्वेस्टमेंट फंड ऑब्वियसली उस पैसे को मार्केट में लगाएगा और पैसा कमाने के बाद में पैसा किसको दिया जाएगा, यूनिट होल्डर को दिया जाएगा। अब एक बात समझना, क्वेश्चन ये आता है what is the taxability in hands of the unit holder and investment fund. यहां पे दो तरह के इन्वेस्टमेंट फंड कवर होते हैं, अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड कैटेगरी वन वाले और कैटेगरी टू वाले। कैटेगरी थ्री यहां पे कवर नहीं होता। कैटेगरी थ्री आपके नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में जहां आप स्पेसिफाइड फंड पढ़ते हो वहां पे कैटेगरी थ्री कवर होता है। अब एक चीज समझना, यहां जो इन्वेस्टमेंट फंड है ना, इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में ऑल इनकम एग्जेम्प्ट है, मींस इन्वेस्टमेंट फंड लेवल पे ऑल इनकम एग्जेम्प्ट है, एक को छोड़ के, that is the PGBP. PGBP का इनकम टैक्सेबल है इन्वेस्टमेंट फंड लेवल पे और बाकी जितनी भी इनकम है वो एग्जेम्प्ट है। लेकिन सर यूनिट होल्डर के हाथ में, यूनिट होल्डर के हाथ में ऑल इनकम टैक्सेबल है except PGBP. Why except PGBP? Because PGBP पे टैक्स इन्वेस्टमेंट फंड ने भर दिया, तो यहां पे यूनिट होल्डर के हाथ में पीजीबीपी का इनकम एग्जेम्प्ट है, बाकी सब इनकम टैक्सेबल है यूनिट होल्डर के हाथ में। अब एक बात समझना सर, एक बात बताओ, आप बोल रहे हो कि इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में ऑल इनकम एग्जेम्प्ट है पीजीबीपी को छोड़ पे के, तो पीजीबीपी पे टैक्स लगेगा? Answer is yes. तो इन्वेस्टमेंट फंड की टैक्स रेट क्या रहेगी? तो इन्वेस्टमेंट फंड की टैक्स रेट रहेगी वो डिपेंड करना पड़ेगा, डिपेंड करेगा इन्वेस्टमेंट फंड का कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। अगर इन्वेस्टमेंट फंड है वो आपके कंपनी के फॉर्म में है या पार्टनरशिप फर्म के फॉर्म में है, तो कंपनी पे नॉर्मली टैक्स रेट क्या रहती है, या तो 25% या 30%, और पार्टनरशिप फर्म के लिए 30%, तो 25% और 30% की रेट से टैक्स लगेगा पीजीबीपी की इनकम पे। और अगर मान लो इसका कॉन्स्टिट्यूशन है वो कंपनी फर्म को छोड़ के जैसे एओपी बीओआई ट्रस्ट के फॉर्म में है, तो इनकम टैक्सेबल हो जाएगी एट द रेट एमएमआर। अब एक और चीज समझना सर, आप बोल रहे हो पीजीबीपी को छोड़ के बाकी जितनी भी इनकम है वो यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होगी? Answer is yes. तो यूनिट होल्डर के हाथ में जब टैक्सेबल हो रही है तो यूनिट होल्डर का टीडीएस भी तो काटा जाएगा? Answer is yes. कौन सी सेक्शन में काटा जाएगा? 194 एलबीबी में। अब क्वेश्चन ये आता है टीडीएस की रेट क्या रहेगी? तो टीडीएस की रेट डिपेंड करेगी कि यूनिट होल्डर कौन है। अगर unit holder non resident foreign company है तो टीडीएस काटा जाएगा at the rate rate in force. Means unit holder है वो नॉन रेजिडेंट या फॉरेन कंपनी है तो यहां पे टीडीएस काटा जाएगा, इन्वेस्टमेंट फंड टीडीएस काटेगा under section 194 LBB at rate in force. Rate in force में जो रिसिपेंट के लिए टैक्स रेट होती है that is called rate in force. But अगर यूनिट होल्डर है वो रेजिडेंट है तो उसका टीडीएस काटा जाएगा 10% की रेट से। कौन सी रेट से? 10% की रेट से टीडीएस काटा जाएगा करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, मैं आपको बताऊं, जो भी यहां पे इन्वेस्टमेंट फंड को इनकम होगी ना यूनिट होल्डर के हाथ में, उसका नेचर एंड प्रपोर्शन सेम लिया जाएगा।
नेचर एंड प्रपोर्शन सेम लिया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि इन्वेस्टमेंट फंड है, वो इन्वेस्टमेंट फंड को फॉर एन एग्जांपल 100 करोड़ का इनकम हुआ, इसमें से 50 करोड़ का कैपिटल गेन है और 50 करोड़ का मान लो पीजीबीपी है। तो यहां पे यूनिट होल्डर, एक यूनिट होल्डर मेरे को 10,000 मिला तो मेरे हाथ में 5,000 है वो पीजीबीपी होगा और 5,000 है वो कैपिटल गेन होगा। लेकिन यहां पे एक चीज है वो बड़ी एंटिक आती है जो कि पीछे वाले टॉपिक में नहीं थी। जैसे मान लो इन्वेस्टमेंट फंड को इस साल में इनकम 10 करोड़ का हुआ और उन्होंने उसको जो डिस्ट्रीब्यूट किया ना वो सिर्फ 7 करोड़ का किया, तो जब 7 करोड़ का डिस्ट्रीब्यूट किया तो भी यहां पे यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल पूरा 10 करोड़ होगा। Means on the last date it is assume that last date पे ये मान लिया जाएगा कि टोटल इनकम डिस्ट्रीब्यूट कर दिया यूनिट होल्डर को और यूनिट होल्डर के हाथ में पूरा 10 करोड़ है, वो 10 करोड़ टैक्सेबल हो जाएगा। पूरा 10 करोड़ है वो यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन सर डिस्ट्रीब्यूट तो 7 करोड़ ही हुआ है तो भी पूरा टैक्सेबल यहाँ यूनिट होल्डर के हाथ में 10 करोड़ होगा। एक और चीज समझना यहाँ पे, सर वो 3 करोड़ का जो डिस्ट्रीब्यूट अभी नहीं किया वो नेक्स्ट ईयर में वापस डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, तो क्या वापस यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होगा? Answer is no, because accrual basis पे वो ऑलरेडी टैक्सेबल हो चुका है यूनिट होल्डर के हाथ में, तो at the time of distribution वो टैक्सेबल नहीं होगा। अब एक और चीज समझना, सर एक बात बताइए, जैसे पुराना टॉपिक जो था Business Trust, Business Trust में अगर कोई लॉस होता है तो लॉसेस है वो कैरी फॉरवर्ड सेट ऑफ जो करेगा वो तुम्हारा Business Trust ही करेगा, यूनिट होल्डर को लॉसेस नहीं मिलते। लेकिन इसमें एक चीज समझना, अगर लॉस हुआ तो क्या होगा? तो लॉस हुआ तो क्या होगा? तो देखो लॉस का सेट ऑफ जो होगा ना वो सेट ऑफ हमेशा इन्वेस्टमेंट फंड करेगा। पहले इन्वेस्टमेंट फंड लॉसेस को सेट ऑफ करेगा, जैसे पीजीबीपी का लॉस हुआ, कैपिटल गेन है तो उसके सामने एडजस्ट करना है, सेट ऑफ करेगा वो इन्वेस्टमेंट फंड करेगा। और सेट ऑफ करने के बाद अगर कोई लॉस रिमेनिंग बच जाता है, अगर वो पीजीबीपी का लॉस है तो पीजीबीपी का लॉस है वो फंड है वो ही कैरी फॉरवर्ड करेगा, क्योंकि पीजीबीपी की इनकम पे टैक्स भी तो इन्वेस्टमेंट फंड भरा है, भरता है, तो पीजीबीपी का लॉस है वो इन्वेस्टमेंट फंड ही कैरी फॉरवर्ड करेगा। बट अगर कोई बाकी हेड का लॉस है जैसे कैपिटल गेन या अदर सोर्सेज हेड का वगैरह लॉस है तो वो लॉस डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा यूनिट होल्डर को। सर यहां लॉस भी डिस्ट्रीब्यूट होगा क्या? Answer is yes, absolutely yes, loss भी डिस्ट्रीब्यूट होगा यूनिट होल्डर को और यूनिट होल्डर फिर उसको सेट अप करके कैरी फॉरवर्ड करेगा। तो देखो मैंने क्या बोला, अगर फंड लेवल पे कोई भी लॉस होता है तो लॉस को पहले सेट ऑफ किया जाएगा, मींस इस साल की कोई दूसरी इनकम है उससे सेट ऑफ कर दो। सेट ऑफ करने के बाद अगर कोई लॉस बचा है, वो लॉस अगर पीजीबीपी हेड का है तो फंड ही उसको कैरी फॉरवर्ड करेगा, बट अगर वो लॉस किसी और हेड का है तो वो लॉस यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा और यूनिट होल्डर है वो उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे। लेकिन एक बात समझना, ये लॉस उसी यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा जिसने 12 मंथ तक यूनिट को होल्ड किया है। अगर उसने 12 मंथ तक यूनिट को होल्ड नहीं किया तो उसको लॉस नहीं दिया जाएगा, फिर वो लॉस ना तो फंड कैरी फॉरवर्ड कर सकता है और ना ही वो यूनिट होल्डर कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। लेकिन एक बात समझना, ये लॉस यूनिट होल्डर को दिए जाएंगे, ये अमेंडमेंट आया था 2019 से।
फर्स्ट अप्रैल 2019 से। तो सर एक बात बताइए, जो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 के लॉस है उसका क्या होगा? क्योंकि पहले क्या होता था, जितने भी लॉसेज होते थे ना वो लॉसेज कैरी फॉरवर्ड करता था फंड ही, लेकिन फर्स्ट अप्रैल 2019 से लॉसेज है वो यूनिट होल्डर को दिए दिए गए। तो क्वेश्चन ये आता है जो एक्यूमुलेटेड लॉसेज थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को थे उसका क्या होगा? तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि पीजीबीपी को छोड़ के बाकी जो भी लॉसेज थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को फंड के हाथ में थे वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को जितने भी यूनिट होल्डर है वो यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे। बट ऑब्वियसली वो वाला क्वेश्चन आपको नहीं पूछा जाएगा, आपको करंट ईयर के लॉसेज से रिलेटेड होगा। तो आप हमेशा ध्यान रखना, पहले सेट ऑफ फंड लेवल पे होगा, उसके बाद देखना है लॉसेस कितना है। अगर वो पीजीबीपी का लॉसेस है फंड कैरी फॉरवर्ड करेगा, अदर लॉसेस है वो यूनिट होल्डर को पास ऑन कर दिया जाएगा। और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन दे रखा है, that is question number two, topic number thirty six का, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में एक कॉन्सेप्ट आता है, that is the securitisation trust. Securitisation trust क्या होता है कि जैसे एचडीएफसी बैंक है, एचडीएफसी बैंक ने लोन दे दिया, तो लोन दिया एचडीएफसी बैंक ने, वो उनकी असेट मानी जाती है, ठीक है। अब वो असेट मानी जाती है बट उनके पास तो पैसे है ही नहीं अब लोन देने के लिए, तो वो क्या करते हैं, वो जो लोन एज अ असेट है ना उसको एज इट इज किसी सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट को एज इट इज उसको सेल कर दिया जाता है। और सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है वो ऐसी ही एक्टिविटी करता है, उससे वो प्रॉफिट वगैरह कमाता है और लोन की रिकवरी फिर होगी वो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट को दी जाएगी। आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा securitisation in the intermediate as well as आपने एसएफएम में पढ़ा होगा, आपने सरफेसी करके और पढ़ा होगा। तो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट के केस में सर टैक्स ट्रीटमेंट क्या होगा? तो मैं बता दूं, देखो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट में लोग इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर इन्वेस्टर होते हैं, वो इन्वेस्टमेंट करते हैं सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट में। सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है वो सिक्योरिटाइजेशन एक्टिविटी करता है और उससे जो भी पैसा कमाता है वो पैसा है वो इन्वेस्टर को देता है। तो एक बात समझना, यहां पे लॉ मेकर्स ये बोलते हैं कि सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है ना, उसकी जितनी भी इनकम होगी वो पूरी एग्जेम्प्ट है। सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट की सिक्योरिटाइजेशन एक्टिविटी से जितनी भी इनकम होगी वो पूरी एग्जेम्प्ट है। लेकिन फिर इनकम टैक्सेबल कहां होगी? इनकम टैक्सेबल होगी यूनिट लेवल, यूनिट होल्डर या इन्वेस्टर के हैंड में। इन्वेस्टर के हैंड में जो भी इनकम है वो पूरी टैक्सेबल हो जाएगी। इन्वेस्टर के हैंड में कौन सी रेट से टैक्सेबल होगी? जो इन्वेस्टर की टैक्स रेट रहेगी उस रेट से टैक्सेबल हो जाएगी। अब एक और चीज समझना, यहां पे इन्वेस्टर के हाथ में बेटा उसका नेचर एंड प्रपोर्शन सेम लिया जाएगा। एक और चीज समझना, यहां पे जैसे सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट को 10 करोड़ का इनकम हुआ, उसमें से सिर्फ 7 करोड़ का इन्वेस्टर को डिस्ट्रीब्यूट किया तो भी इन्वेस्टर के हाथ में पूरा 10 करोड़ है वो टैक्सेबल हो जाएगा, जैसा कि इन्वेस्टमेंट फंड में था वैसा का वैसा। अब यहां पे एक और चीज समझना कि सर सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट के हाथ में इनकम टैक्सेबल नहीं होती, इनकम टैक्सेबल इन्वेस्टर के हाथ में होती है। तो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है वो इन्वेस्टर का टीडीएस भी काटेगा। आंसर इज यस, टीडीएस काटा जाएगा अंडर सेक्शन 194 एलबीसी करके। एक सेक्शन हुआ करती है 194 एलबीसी, और एलबीसी में टीडीएस काटा जाएगा। टीडीएस कौन सी रेट से काटा जाएगा, that depends on the investor. अगर इन्वेस्टर है वो आपका नॉन रेजिडेंट या फॉरेन कंपनी है तो टीडीएस काटा जाएगा रेट इन फोर्स से। इन्वेस्टर अगर इंडिविजुअल एचयूएफ है तो टीडीएस काटा जाएगा 25% की रेट से, और अगर मान लो इन्वेस्टर है वो अदर देन इंडिविजुअल एचयूएफ है तो टीडीएस काटा जाएगा 30% की रेट से। तो देखो मैंने क्या बोला, आपको ये देखना है कि इन्वेस्टर है कौन। इन्वेस्टर अगर नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी है तो rate in force, investor resident individual HUF है तो 25% और अदर रेजिडेंट पर्सन है तो 30% की रेट से टीडीएस काटा जाएगा। अब एक बात समझना, यहां पे अगर सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट को लॉस हो जाते हैं तो वो loss as it is investor को मिलेंगे। यहां पे सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट कैरी फॉरवर्ड नहीं करेगा, इन्वेस्टर है वो इन्वेस्टर उसको कैरी फॉरवर्ड सेट ऑफ वगैरह करेगा। कुल मिला के एक बात बताओ, ये topic similar to the investment fund है, फर्क इतना था कि इन्वेस्टमेंट फंड में क्या था कि पीजीबीपी की इनकम इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में टैक्सेबल थी, यहां पे ऐसा नहीं है। यहां पे ऑल सिक्योरिटाइजेशन एक्टिविटी से जितना भी इनकम होगा वो यहां पे एग्जेम्प्ट है, पूरा पूरा टैक्सेबल इन्वेस्टर के हाथ में हो जाएगा करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट बोलते किसको, इसका यहां पे डेफिनेशन दे रखा है, ये डेफिनेशन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब एक और चीज समझना, अपन ने जो तीन टॉपिक पढ़े, एक तो तुम्हारा business trust, investment fund and securitisation trust, ये तीनों ही केस में क्या होगा पता है कि जो भी इनकम हुई उसका नेचर, प्रपोर्शन, ये सब डिटेल है वो ये जो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है, इन्वेस्टमेंट फंड है, बिजनेस ट्रस्ट है, ये डिटेल अपने यूनिट होल्डर इन्वेस्टर को देंगे। कब तक पता है? Thirtieth June of the next financial year. मतलब इस प्रीवियस ईयर का इनकम हुआ तो नेक्स्ट ईयर के थर्टीएथ जून तक ये डिटेल है वो देनी पड़ेगी यूनिट होल्डर इन्वेस्टर को। तो इन्वेस्टर अपना रिटर्न फाइल करते टाइम उसको पता चले कि इनकम का नेचर क्या है, प्रपोर्शन क्या है, कितना टैक्सेबल होगा, कैसे होगा, वो करना है। उसके साथ साथ में इसकी डिटेल है वो डिटेल देनी पड़ेगी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, और किसको, सीआईटी पीसीआईटी को देनी पड़ेगी, इनकम टैक्स अथॉरिटी को ये लोग देंगे। और ये डिटेल कब तक देंगे? थर्टीएथ नवंबर तक, थर्टीएथ नवंबर ऑफ असेसमेंट ईयर। लेकिन इसके इसमें इन्वेस्टमेंट फंड के केस में यहां पे लिखा हुआ है कि इन्वेस्टमेंट फंड को ये डिटेल फिफ्टींथ जून तक देनी पड़ेगी। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, सीआईटी पीसीआईटी को ये लोग डिटेल कब देंगे? अगर बिजनेस ट्रस्ट है या सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है तो तो thirtieth November of assessment year, और अगर इन्वेस्टमेंट फंड है तो fifteen June of the assessment year तक ये डिटेल है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को देनी पड़ेगी। उसके बाद तुम्हारा जो मैट टॉपिक है, मैट टॉपिक में आपको कोई भी अमेंडमेंट नहीं है। तो जो लास्ट ईयर वाला रिवीजन लेक्चर था वो एज इट इज आपका री अपलोड होने वाला है। तो आप बोलोगे सर पुराना वाला री अपलोड होगा, आंसर इज यस, बिकॉज कोई भी चेंज नहीं है, सिंगल चेंज नहीं है। अगर चेंज होता तो मैं इसमें कुछ चेंज करा के कर लेता, बट चेंज नहीं है तो एज इट इज वो अपलोड होगा। अगर मैं ऑल्टरनेट ये क्या बोलते हैं, ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स एएमटी की बात करूं तो इसमें भी कोई चेंज नहीं है, तो एज इट इज वही वाला लेक्चर री अपलोड होगा। लेकिन इसमें एक चीज आप नोटिस करना कि आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में लास्ट ईयर तक एएमटी का रेट है वो 18.5% था, इस बार से कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए एएमटी का रेट है वो आपका 15% हो गया है। कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए एएमटी का रेट है वो आपका 15% हो गया है। ये छोटा सा एक अमेंडमेंट है। उसके बाद में कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला एक छोटा सा टॉपिक है, डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 है, इसमें कोई चेंज नहीं है, एज इट इज पुराना वाला लेक्चर है वो आपका अपलोड होगा। यहाँ पे एक और टॉपिक रिवाइज कर लेते हैं, that is the cooperative society. अब एक बात समझना, कोऑपरेटिव सोसाइटी टॉपिक नंबर 22 है, बड़ा ही छोटा सा टॉपिक है। ये टॉपिक क्या बोलता है, पहली चीज तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए टैक्स रेट क्या होती है ये ऑलरेडी अपन फर्स्ट टॉपिक में पढ़ चुके हैं।
कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए टैक्स रेट होती है up to 10,000 net taxable income 10%, 10,000 to 20,000 20%, more than 20,000 30%। Cooperative society के केस में सरचार्ज लगता है, बट यहाँ सरचार्ज में अमेंडमेंट है। सरचार्ज कैसे है? अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी का net taxable income is more than 1 crore up to 10 crore surcharge लगेगा 7%, मोर देन 10 करोड़ सरचार्ज लगेगा 12% लाइक अ डोमेस्टिक कंपनी। यहाँ पे हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो 4% है। अब एक और चीज समझना, कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में क्या कोई कंसेशनल टैक्स रेट है? तो आपको ध्यान रखना है, एक सेक्शन डाली हुई है 115 BAD करके, और 115 BAD में 20% की टैक्स रेट का बेनिफिट कोऑपरेटिव सोसाइटी ले सकती है, 22%, 22% प्लस 10% प्लस 4%, 25 पॉइंट समथिंग का रहता है करके, ठीक है। वो टैक्स रेट से कोऑपरेटिव सोसाइटी अपना टैक्स है वो पे कर सकती है instead of this particular tax rate. उसके बाद में अभी एक और चीज मैंने आपको बताई कि कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में एएमटी नहीं लगता है अगर 115 BAD ले लेती है, बट अगर एएमटी लगता है तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में एक अमेंडमेंट हुआ, रेजिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो एएमटी का रेट है वो आपका 18.5% की जगह आपका 15% हो जाएगा। अब एक चीज समझना, कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसको एक डिडक्शन मिलता है एटीपी का, और ये एटीपी का डिडक्शन कैसे मिलता है, क्या मिलता है, समझने की कोशिश करना। तो एटीपी के डिडक्शन में ऐसा है कि यहाँ पे पार्ट ए जो डिडक्शन है दैट इज द 100% डिडक्शन। अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी की ये वाली इनकम है ना तो आपको 100% डिडक्शन मिल जाएगा। इनकम को पहले आप ऐड कर दीजिए या तो पीजीबीपी में या अदर सोर्सेज में या हाउस प्रॉपर्टी में, और उसका डिडक्शन एज इट इज आप ले लीजिए करके, ठीक है। दूसरा, अगर मान लो ये 100% डिडक्शन में नहीं आता तो उस पर्टिकुलर केस में एक जनरल डिडक्शन और मिलेगा। जनरल डिडक्शन कितना मिलेगा? अगर वो कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो मैक्सिमम 1 लाख का, और अदर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो मैक्सिमम 50,000 का ये आपका जनरल डिडक्शन मिलेगा। अब एक बात समझना, कौन कौन सी इनकम ऐसी है जिसपे 100% डिडक्शन मिलेगा? तो 100% डिडक्शन मिलेगा सबसे पहला, अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो carrying on the business of providing credit facility to its member, अगर वो अपने मेंबर को क्रेडिट फैसिलिटी देती है, मींस मेंबर को अगर लोन देती है, लेकिन इसमें कोऑपरेटिव बैंक को नहीं है, कोऑपरेटिव बैंक को नहीं मिलेगा डिडक्शन, यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी को मिलेगा। कोऑपरेटिव बैंक अलग होती है, कोऑपरेटिव सोसाइटी अलग होती है, हम सोसाइटी की बात कर रहे हैं। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या करती है, आपने देखा होगा गांव में बहुत सारी कोऑपरेटिव सोसाइटी थी, आजकल तो सब बहुत ही फ्रॉड हो गए एंड ऑल। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या करती है, अपने मेंबर को अगर कोई भी क्रेडिट फैसिलिटी देती है और उससे जो भी इनकम रहेगा, मींस उससे जो भी इनकम अर्न करेगी वो कोऑपरेटिव सोसाइटी, वो इनकम 100% डिडक्शन मिल जाएगा। दूसरा, अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी कॉटेज इंडस्ट्री है तो एग्जेम्पशन मिलेगा, 100% मींस डिडक्शन मिल जाएगा। तीसरा, marketing of the agriculture produce grown by its member, अगर मेंबर ने कोई भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ग्रोन किया और उसका ये मार्केटिंग करती है और उससे जो भी इनकम कमाती है उसका 100% डिडक्शन मिलेगा। Collective disposal of the labour of its members, अगर मान लो मेंबर्स के लिए collective disposal of the labour करते हैं, उस एक्टिविटी से जो भी इनकम रहेगा उसका 100% डिडक्शन मिलेगा। Fishing and allied activity that is catching, curing, processing and storing और मार्केटिंग ऑफ द फिश, ये लोग क्या करते हैं, अगर मान लो ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो catching, curing, processing, storing and marketing of the fish ये एक्टिविटी करती है और उससे जो भी इनकम होगा 100% डिडक्शन मिलेगा। Processing without aid of power of agriculture produce of its member, जो मेंबर ने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ग्रोन किया है उसका ये प्रोसेसिंग करते हैं और प्रोसेसिंग करते हैं वो without aid of the power, without help of the power करते हैं, तो उसकी जो भी इनकम होगी 100% डिडक्शन मिल जाएगा। या फिर purchase of the agriculture implement, seeds, livestock and other agriculture article for the purpose of supplying them to the member. Means ये क्या करते हैं, जैसे बाहर से सीड्स वगैरह खरीदते हैं या एग्रीकल्चर से रिलेटेड इक्विपमेंट खरीदते हैं और वो अपने मेंबर को ही सेल करते हैं और उससे जो इनकम होगी वो पूरा 100% डिडक्शन मिल जाएगा। उसके बाद में अगर इनको कोई भी डिविडेंड मिलता है या इंटरेस्ट मिलता है from investment with the other cooperative society, किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी को लोन दिया है या किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी से इनको डिविडेंड मिलता है या इंटरेस्ट मिलता है तो उस पर्टिकुलर केस में वो पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। Income from letting out of the godown और वेयरहाउस, इनका गोडाउन या वेयरहाउस है उसको let out करते हैं, उससे जो इनकम मिलेगा 100% डिडक्शन मिल जाएगा। या फिर सप्लाई ऑफ द मिल्क और ऑयल सीड्स और फ्रूट्स और vegetable by primary society to the federal cooperative society या गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी या गवर्नमेंट कंपनी और statutory corporation engaged in the supplying milk, fruits etcetera etcetera. अब एक बात समझना, आपने देखा होगा गांव में छोटी छोटी कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, वो क्या करती है कि जो भी मिल्क रहता है वो अपने मेंबर से मिल्क लेती है और वो मिल्क जो होता है वो फेडरल कोऑपरेटिव सोसाइटी को बेचती है। Federal cooperative society example is Amul, Amul is one federal cooperative society जो मल्टी स्टेट्स में वगैरह है। तो यहाँ पे एक बात समझना, अगर मान लो वो कोऑपरेटिव सोसाइटी ने मिल्क वगैरह अपने मेंबर से लिया और वो उन्होंने अमूल को बेचा, उससे जो भी इनकम हुआ उनका वो 100% डिडक्शन मिल जाएगा। या फिर वो मिल्क वगैरह है गवर्नमेंट लोकल अथॉरिटी या किसी भी गवर्नमेंट स्टेचुटरी कॉर्पोरेशन को दिया तो उससे जो भी इनकम होगा वो 100% डिडक्शन मिल जाएगा। तो कुल मिला के मैं आपको बताऊं, ये जो नाम है आप चार पांच बार ये लाइंस पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये जो इनकम होती है उसका आपको 100% डिडक्शन मिल जाएगा कोऑपरेटिव सोसाइटी को, और इसको छोड़ के बाकी वाली इनकम जो रहेगी उस पर एक जनरल डिडक्शन मिलेगा। जनरल डिडक्शन कितना मिलेगा, अगर वो कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो 1 लाख और अदर अदर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो 50,000 का मिल जाएगा। अब यहां पे एक चीज समझना, आपको इसके क्वेश्चन कहां पे मिलेंगे, तो आप एक काम करिए, एक तो कंपाइलर में क्वेश्चन नंबर 21 पे जाइए जो टॉपिक नंबर 18 में दे रखा है, एक क्वेश्चन नंबर 5 पे जाइए जो टॉपिक नंबर 37 में दे रखा है, और एक क्वेश्चन तुम्हारा जैन 2021 एग्जाम का 5B करके, ये 3 क्वेश्चन है जो कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड है। वो 3 क्वेश्चंस अगर आप देख के जाओगे आपका काम बन जाएगा करके, ठीक है। तो चलिए यहां पे आज अपन यहीं पे रुकेंगे, इससे आगे नहीं बढ़ेंगे। आज का बहुत ही छोटा रिवीजन लेक्चर था जिसमें मैंने आपको 3-4 छोटे छोटे टॉपिक कराए, और ये वाला जो टॉपिक है इससे रिलेटेड मैं आपको वीडियो देने वाला हूं जैसा मैंने आपको बोला। उसके बाद में आपका जो मेजर रिविजन का टॉपिक रहेगा वो असेसमेंट प्रोसीजर और अपील रहेगा, और मैं ट्राई करूंगा अगला लेक्चर जो है वो असेसमेंट प्रोसीजर अपील से ले लूं, और उसका अगला लेक्चर जो है फिर आपका जो है वो मैं आपके नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन वगैरह उसमें जाऊं, और मैं इस बार ट्राई करूंगा और भी छोटे छोटे टॉपिक्स है जो मैं रिविजन लेक्चर्स में कवर करने का ट्राई करूंगा, ठीक है। चलिए, so thanks a lot people, that's enough for today from my side. और बाकी सब लोग पढ़ाई करते रहिए करके, ठीक है।
बिकॉज अपने मरने से ही स्वर्ग दिखने वाला है। ऐसा हमारे यहाँ पे बोला जाता है कि अगर मान लो आपको स्वर्ग दिखना है ना तो खुद को मरना पड़ेगा, खुद को मेहनत करनी पड़ेगी, आपको रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी अपनी लाइफ की, और लाइफ में आगे बढ़ना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो करना पड़ेगा। इस दुनिया में एक बात बताऊं, जो भी जितने भी लोग आगे गए हैं उन्होंने कुछ ना कुछ तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किया है। बहुत बार आप लोग बोलते हैं कि नहीं यार उसका तो लक अच्छा था, उसके साथ में तो लक रहा। लक नहीं होता है, लक भी उसी के साथ में रहता है जो मेहनत करता है, जो अच्छे से प्रिपेयर करता है। बिकॉज लाइफ में अपॉर्चुनिटी सबको मिलती है और जब आपको अपॉर्चुनिटी मिले उस दिन आप रेडी हो या नहीं उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए, वो बहुत ज़्यादा जरूरी होता है करके, ठीक है। तो दुनिया को रेस्पेक्ट करिए, लोगों को रेस्पेक्ट करिए, बहुत बड़ी चीज़ होती है रेस्पेक्ट करना। आप दुनिया को रेस्पेक्ट करिए और लोगों को रेस्पेक्ट करिए, चीज़ों को रेस्पेक्ट करिए। आप जो बुक पढ़ते हो बुक को भी रेस्पेक्ट दिया करिए, लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिकॉज आगे बढ़ना है तो हर चीज़ है उसको रेस्पेक्ट दीजिए और मेहनत करते रहिए। और जो आपके हाथ में है उस पर उसके बारे में सोचिए, जो आपके हाथ में नहीं है उसके बारे में आप मत सोचिए करके, ठीक है। चलिए, thanks a lot people, that's enough for today from my side. See you in the next revision lecture.